नमस्कार साथियों, वेदांत क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। साथियों, आज हम जो चर्चा करेंगे वो Rajasthan Police भर्ती को लेकर चर्चा करेंगे। अभी हाल ही में 9000 पदों को लेकर एक प्रस्ताव भेजा गया है और इस बात को आपने दैनिक भास्कर में इस खबर को पढ़ भी लिया होगा। 10/9/2024 की बात है ये। गृह विभाग ने पुलिस में 3500 पद अतिरिक्त मांगे और बजट में जो 5500 पोस्ट थी उनकी घोषणा की गई थी। इस प्रकार 9000 का प्रस्ताव भेजा है। तो गृह विभाग ने विद्यार्थियों वित्त विभाग को भेज दिया है और गृह विभाग और वित्त विभाग दोनों जो विभाग है वो वर्तमान में हमारे जो मुख्यमंत्री है भजनलाल जी शर्मा उन्हीं के पास है। तो मतलब ये जो प्रस्ताव भेजा गया है ये पास हो जाएगा, क्योंकि गृह विभाग ने भेजा है और वित्त विभाग के पास भेजा है। अगर दोनों विभाग आपके पास रहते हैं तो फिर किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती है। हालांकि जो वित्त विभाग है वो मुख्य रूप से तो उनको जो उप मुख्यमंत्री है दिया कुमारी जी उनको दे रखा है, लेकिन जो भी है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बात एक ही है लगभग, क्योंकि सारी सरकार इन्हीं की है, इन्हीं के द्वारा प्रस्ताव भेजे गए हैं, तो ये प्रस्ताव लगभग पारित हो जाएगा। तो ये मान के चलें आप जो 9000 पद है इन पर ये भर्ती होने वाली है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो सभी विद्यार्थियों को सीईटी का पेपर देना। सीईटी में अच्छे नंबर आने चाहिए, ग्रेजुएशन लेवल हो चाहे ट्वेल्थ लेवल की हो, दोनों जो सीईटी है उसमें अच्छे नंबर लेके आओ। अच्छे नंबर का मतलब है कि 40% नंबर आना जरूरी है और उसमें किसी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग वगैरह तो है नहीं है। वो पहले थी उसको हटा दिया गया, अब कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। सीईटी क्लियर होने के बाद में आप इन पदों के लिए एलिजिबल होंगे। जो विद्यार्थी पुलिस सेवा में आना चाहते हैं तो आपको इस भर्ती का इंतजार जो कर रहे थे आप काफ़ी समय से, वो इंतजार लगभग खत्म हो चुका है और ये भर्ती अति शीघ्र, मतलब एक प्रकार से मान लीजिए विज्ञप्ति जारी होने वाली है। जो भी विद्यार्थी पुलिस सेवा में लगना चाहते हैं वो इसकी तैयारी सुनिश्चित तरीके से कर लें, सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे टॉपिक को कवर करें और अगर कोचिंग संस्थान में आपको ज्वाइन ज्वाइन करने की जरूरत पड़े तो ज्वाइन भी करो, ऑफलाइन ऑनलाइन जैसे भी आप पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। और वेदांत क्लासेज जो अजमेर में संचालित है वहाँ पर ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों प्रकार की सुविधा आपको उपलब्ध है। अगर जो भी अजमेर में रहकर अगर आप ऑफलाइन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो वेदांत क्लासेज में भी हाल ही में न्यू बैच स्टार्ट किया गया है, उस न्यू बैच में आप अपना एडमिशन ले सकते हैं और प्रत्येक मंडे को नया बैच स्टार्ट करेंगे, उसमें भी आप अपना एडमिशन ले सकते हैं और अपनी तैयारी को सुनिश्चित कर सकते हैं विद्यार्थियों। Thank you.